वाह, सीजन की पहली बारिश है और इतनी अमेजिंग सी स्मेल, क्या है ये स्मेल? और क्या इस स्मेल का कोई रिलेशन मेरे मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन के साथ है? और क्या इसका कोई रिलेशन मेरी एनसीईआरटी के साथ है? Let's check it out. Hi guys, this is Dr. Khan and I welcome you to DrKhanBiology. You are watching Ask Dr. Khan show where I answer all of your queries related to biology. Guys, इस अमेजिंग अमेजिंग सी जो खुशबू आपको आती है, इस अमेजिंग खुशबू को हम कहते हैं petrichor that was given by Thomas and Beer in Massachusetts University. Petrichor का लिटरल मीनिंग है Petros ichor and Petros ichor means blood of the gods on stone और सैंड। और जब गॉड का ब्लड स्टोन और सैंड पे होगा तो स्मेल तो ज़बरदस्त होगी ही होगी। गाइज, जब बहुत लंबे ड्राई सीजन के बाद, गर्मियों के बाद पहली बार बारिश होती है तो जो स्मेल आती है उसी स्मेल को हम लोग कह देते हैं petrichor. और इसका सीधा रिलेशन है इस soil में प्रेजेंट बैक्टीरिया actinomycets से। actinomycets बैक्टीरिया ये वो बैक्टीरिया हैं जो कि gram positive filamentous aerobic bacteria हैं, soil में रहते हैं। और इनमें से एक बैक्टीरिया है स्ट्रेप्टोमाइसेस बैक्टीरिया जो कि स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक प्रोड्यूस करता है। इसका नाम तो आपने सुना है एनसीईआरटी में, यही है वो पॉइंट। इसके बाद ये जो ये जो बैक्टीरिया है गाइज, ये स्पोर्स बनाते हैं जब गर्मी आती है and during that procedure they produce certain chemicals and one of that chemicals is geosmin. Geosmin guys ये वो केमिकल है जो कि soil में प्रेजेंट होता है। जैसे ही बारिश आती है, बारिश के बूंदें आती हैं, वो ज़मीन पे स्ट्राइक करती हैं और स्प्लिट हो जाती हैं। स्प्लिट होते ही ये बनाती हैं एरोसॉल्स, और एरोसॉल्स बहुत हल्के होते हैं, हवा में बहुत देर तक सस्पेंड कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमें स्मेल आती है। Amazing it is. Guys, जो आपने मट्टी खाई होगी बचपने में, उसका भी बड़ा अच्छा सा मडी टेस्ट होता है। पता है ये मडी टेस्ट भी geosmin की वजह से ही होता है। सेकंड चीज़, petrichor के लिए अगर हम बात करें तो सेकंड चीज़ है, जब हम किसी गार्डन में होते हैं तब भी हमें बड़ी अच्छी सी डिफरेंट स्मेल्स आती हैं। गाइस, कई प्लांट्स ऐसे होते हैं जो कई एरोमेटिक ऑयल्स बनाते हैं और ये एरोमेटिक ऑयल्स बारिश के साथ साथ पेड़ों से, soil से वॉश ऑफ हो जाते हैं, एरोसॉल्स बना सकते हैं और उसी की स्मेल हमें आती है। आपको पता है नेचर कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं बनाती। प्लांट्स ये ऑयल इसलिए बनाते हैं ताकि इनके जो सीड ज़मीन में पड़े हुए हैं, गर्मी भर पड़े रहेंगे तो वो कहीं गलती से ख़राब ना हो जाए, जर्मिनेशन की करने की कोशिश ना करें, इसलिए ये ऑयल्स इन सीड्स को डॉर्मेंट स्थिति में ले आते हैं, मतलब इनको सुला देते हैं। और जब सीड्स सो जाएंगे तो उनके ख़राब होने के चांसेस भी नहीं होंगे। जैसे ही बारिश आएगी ये सारा ऑयल वॉश ऑफ हो जाएगा, अब प्लांट्स के सीड आराम से जर्मिनेट कर सकते हैं विदाउट वेस्टेज।
गाइस, थर्ड रीज़न जो है वो बड़ा अमेजिंग रीज़न है। थर्ड रीज़न को जानने वाले लोग ज़्यादातर कोस्टल एरियाज़ में रहते होंगे क्योंकि वहाँ पे थंडर स्टॉर्मिंग, बिजली का कड़कना काफ़ी होता है। आपको पता है जब जब थंडर स्टॉर्मिंग होती है तब तब ओजोन बनता है, और जो हमारे अर्थ के आसपास जो ओजोन लेयर है, जो हमने अपनी एनसीईआरटी में पढ़ा भी है, वो भी थंडर स्टॉर्मिंग की वजह से बनी है। गाइस, जितनी ज़्यादा थंडर स्टॉर्मिंग होती है उतनी ज़्यादा, आ, ये सारे के सारे गैसेस बनती हैं, स्पेशली ओजोन बनता है, और ओजोन एक ट्राई ऑक्सीजन है, और ये ट्राई ऑक्सीजन की स्मेल बहुत ही पंजेंट होती है जो कि हमें जो कि हमें नज़र आती है, राइट। मैं आपको एक्स्ट्रा पंच दूं, एक बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन है गाइज मैं आपको देता हूं। पता है ये जो ज़्यादातर ऑयल्स, जो एरोमेटिक ऑयल्स प्लांट्स प्रोड्यूस करते हैं, ये इनके बारे में हमें नहीं पता है ज़्यादातर, मगर एक दो ऑयल्स के बारे में मैं आपको बता सकता हूँ। जैसे टू आइसोप्रोपाइल थ्री मिथॉक्सी पायराजीन एक ऐसा ऑयल है जो कि सीड डॉर्मेंसी लाता है और इसी की स्मेल आपको आती है। आपको एक बात और बताता हूँ, आपने ध्यान दिया होगा कि कई बार यार ये खुशबू बड़ी ज़बरदस्त हमारे नाक में घुस जाती है, बड़ा अच्छा लगता है, और इसका रीज़न ये है क्योंकि कुछ सर्टेन एरोमेटिक कंपाउंड ऐसे हैं जैसे ये वाला टू आइसोप्रोपाइल मिथॉक्सी पैराजीन, मुँह भर गया, ये टेन पार्टिकल्स पर ट्रिलियन में भी, पीपीटी में भी, टेन पीपीटी में भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। Amazing it is. So information like that अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बजाएं ताकि हर क्वेश्चन का आंसर आपको मिल सके। आप खुद भी मुझसे इस कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। आपका हर क्वेश्चन जो कि बायोलॉजी से रिलेटेड होगा मैं इसका जवाब आपको वीडियो बना के दूंगा।